हेलों वेल्गम एवरीवन आप सभी का हमारे इजुकरिशनल प्लैटफॉर्म कॉंपटिशन कम्यूटी में एक बार फिर दस्वागत है बात करेंगे आज हम लोग आप रिजनिंग के प्रैक्टिस सेशन नंबर सिक्स किस से पहले कि अगर हम बात करें आपके रेस्पॉंस की तो आपके जो रेस्पॉंस हमें मिले हैं वो काफी बहतरीन है यानि किकर हम मान के चले on an average तो 20 questions आप सभी के कह सकते हैं कि correct हो रहे हैं हाला कि कुछ ऐसे भी aspirants हैं जिनके 20 अबव हैं और साथी साथ कुछ ऐसे भी aspirants हैं जिनके score less than 20 है और सबसे अच्छी बात यह है कि आप लोग कहीं न कहीं चीजों को accept कर रहे हैं आप लोग comment में reply कर रहे हैं ये काफी important हो जाता है कि अपनी कम्यों को accept करते हुए improvement के लिए ह इसके अलावा जो भी आपके previous year paper के PDF आप लोगों को provide कर आएगा हैं वहाँ से भी आप PDF को solve कर सकते हैं तो कहीं न कहीं धीरे धीरे आपके जो score है वो improve होते हुए आपको नजर आएंगे और जो आपका practice है जो आपका time लग रहा है वो भी कहीं न कहीं आपको कम होता हुआ द पहला अगर हम question की बात करें तो पहला question आपकी screen पर आ चुका है अनलोगी पर बेस question है फटाफट यहां पर solve करते हैं दिया गया है एंगर emotion एंगर इस प्रकार क्रोध क्या है एक भावना है उसी प्रकार हमें given pair of words में से एक क्या करना है सुमेलित option का चेहन करना है तो अगर ह और emotion इसी प्रकार हम बात करें यहाँ पर प्रोम ग्रेंट प्रोम ग्रेंट क्या है आपका एक fruit है जानि अगर खर हम बात करें अनर कह एक आपका फ़ल करते हैं तो प्रकार करते हैं यहां बैट पर चल्बेडग行 mat reviewed ते चली को में हम रहरी है ओन स्टैन्मीन के तो और आनव के डीवाइस तो यहां पर हम टेली विजन के साथ में जा सकते थे चलिए बात करते है पड़ा-फट से अगले प्रस्ठाप की अग्ले हम यहाँ पर प्रस्ठाप की बात करें तो इस प्रकार से यहां पर böylezhove वड है थो आपको यह तो लुसा का क्या है, capital city है, मनामा की बात क्या है, तो मनामा भी आपका क्या है, capital city of Bahrain, और हरारे की बात क्या है, तो capital city of Zimbabwe, ठीक है, तो इस प्रकार से बाकी के तीन आपके क्या है, यापे capital cities है, जबकि एक क्या है, आपका currency है, यानि कि यही क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा बात करते हैं अगले प्रश्ण की अगला प्रश्ण आपका coded form of blood relation से है तो मैंने कहा किवल हमें क्या ध्यान देना होता है कि first person का relation second person से है या second person का relation first person से तो यहां पर clearly दे सकते हैं first person का relation second person के respect में दिया गए तो directly हम हम लोग यहां पर question को solve करेंगे percentage की अगर हम बात करें तो percentage का मतलब यहां पर क्या है wife है at the rate की अगर हम बात करें तो at the rate का मतलब यहां पर क्या है daughter है और end की अगर हम बात करें तो यहां पर इसका मतलब क्या है husband है यानि कि अगर हम प्रस्ण की बात करें तो प्रस्ण में आपसे पूचा है how is care related to T तो यहाँ पर हम देखेंगे तो M अगर के की पतनी है तो अब इससी बात है के क्या हो जाएगा male member of the family यानि की husband हो जाएगा और यह इनकी क्या है पुत्री है यानि कि के इनका क्या हो जाएगा पिता हो जाएगा और यह इनके पती है पुत्री का पती यानि के क्या हो जाएगा यहाँ पर father-in-law हो जाएगा और अगर हम T की बात कर तो T क्या हो जाएगा son-in-law पूछा किसके लिए how is care related to T यानि कि हमें बताना है के के लिए तो answer के अगर हम बात कर तो हो जाएगा father-in-law यानि कि option number A आते हैं अगले question पे counting of figure इससे आसान question देखने को नहीं मिल सकता मैंने आप लोग को quality बता है कि इस प्रकार की आकरती में जब हम लोग क्या करते है दोनों हमारे इस प्रकार से corner से touch हो रहे हैं तो जितने parts में divide होगा उसका just क्या कर देना है double कर देना यानि कि इस प्रकार से अगर हम बात कर इस आकरती में तो basically आप देख पार यहाँ पर 16 triangle तो ऐसे आपको बनते हो दिखाई देंगे इसके लाबा हम बात करें अगर इस सवाल है इस से कि तो इस सवाल है से हमें मिल जाएंगे कितने तीन त्रिभूज यानि कि त्रिभूज हो कि अगर हम कुल संख्या की बात करें तो कितने हो जाएंगे 19 यानि कि option number B क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा पूछे गए प्रस्ण के लिए बढ़ते हैं फटा-फट से अगले question की और अगले अगर हम question की बात करें तो missing number पर based आपका question है तो यहाँ पर हमें row wise भी answer बनता हुआ देखने को मिल सकता है column wise भी देखने को मिल सकता हमें जरूवत है तो एक proper logic को pick करने की और साथ ही साथ अगर हम बात करें जितने ज़्यादा number of questions हम यहाँ पर solve करते हैं उतना ही कहीं न करें logics के साथ हम family year होते चले जाते हैं और कम समय में question हमसे exam में बनते हैं साथ ही साथ मैंने आपको यह भी बताए कि इस प्रकार के प्रस्णों में आपको कसम खाके नहीं बैटना है यानि कि अगर हम बात करें within one minute अगर आप question को solve कर पाते हैं तो ठीक otherwise आप mark for review का option को pick करेंगे और जो last में आपका बचा हुआ समय है वहाँ पे इन प्रस्णों को समय देंगे तो अगर हम बात करें यहाँ पे question की तो 22 और 32 22 या 7 से हम 32 बना ले यहाँ पे हम बात करें 22 और 18 से 32 बना ले 22 बना ले इस परकार से यहाँ पे हमें logic पिक करना होता है तो अगर हम बात करें यहाँ पे 22 प्लस 7 की बात करें तो हो जाएगा 29 और प्लस 3 18 प्लस 5 की बात करें तो हो जाएगा 23 लेकिन प्लस 3 करके 24 बनता हुए दिखाई नहीं दे रहा है कुछ और logic यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं find करते हैं तो logic के अगर हम बात करे अगर हम क्या करते हैं इन दोनों numbers का sum करते हैं तो 22 और 32 हो जाएगा कितना 54 और अगर हम इसको divided by 3 करते हैं जाएगा हमें कितना 18 इसी प्रकार से यहाँ हम बात करें 32 और 40 की तो number हमें मिल जाएगा कितना 72 और divided by अगर हम 3 करेंगे तो number मिलता हुआ हमें दिखाई दे रहा है 24 इट मीन्स यह logic यहाँ पर हमें लगता हुआ दिखाई दे रहा है अगर हम बात करें यहाँ पर options की तो 8 प्लस 7 की बात करें तो हो जाएगा 15 और divided by 3 करेंगे तो number मिलेगा हमें कितना 5 यानि की correct option की हम बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा आपका option number D आते हैं फड़ा फड़स यहाँ पर अगले question की और चलिए अगले question के अगर हम बात करें तो mathematical operations पर based question है और यहाँ पर मैंने आपको option का preference कैसे हमें चुनना है इसके बारे मैंने आपको बताया है तो अगर हम बात करें यहाँ पर पहले विकल्प की तो पहले विकल्प को हम लोग क्या करेंगे hold पर रखेंगे जैसा मैंने बताया कि आपको equals to को हम लोग last में जो consider करेंगे यानि कि पहले उसको हम preference देंगे और divide by के साथ में जो हमें whole number मिलता हुआ दिखाई देगा उस option को भी हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे प्रिफर करेंगे बाकी के options को हम लोग hold पर रखते हुए चले जाएंगे तो अगर हम option B की बात करें तो यहाँ पर divide by का sign सबसे पहले आएगा अनि कि 60 divided by 2 की अगर हम बात करें तो हमें एक whole number मिलता हुआ दिखाई दे रहा है अगर हम बात करें यहाँ पर हो जाएगा प्लस का 6 और फिर अगर हम बात करें यहाँ पर हो जाएगा आपका सॉरी प्लस का 6 नहीं होगा यह 18 होगा multiply यहाँ है 32 फिर उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा plus का 18 और minus का 5 equals to 43 तो यहाँ पर आप देखेंगे 48 minus 5 करेंगे तो value मिल जाए कितना 43 यानि कि correct option की अगर हम बात करें तो option number B तो इस प्रकार से option की preference को जानते हुए follow करते हुए आप कहीं न कहीं अपना समय बचा आपाएंगे चल यह बात करते हैं अगले प्रश्न की अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको various थरीके बताएं है फिर यहां पर यू फिर एक की जगय पेस्पेस दिखाई दे रहा हystem आपको Z दिखाई दे रहा है यहां कि अगर हम बात कर यहां पे e Rendable कर सकते हैं और यहां पर επाष्फिन कर सकते हैं इसके इक element पहले यू के अक और यहां पर इस प्रकार से आपको भी श्रन को बना सकते हैं कि अगर हम यहां पर यहाँ पे grouping करी होती तो number of elements मिलते आपको 18 और 18 elements को हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे 6-6 के 3 groups में divide करके question को हल कर सकते थे चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और अगले दिमें प्रश्न की बात करूँ तो coding decoding पर based question है वर्श्य के लिए जो code दिखाई दे रहा वो आपको दिखाई दे रहा 201 logic की हम बात करें तो इस पर कार्ट के प्रस्म में आपको होता है सबसे जो पहला preference होता है वो हमारा क्या होता है sum of the place value तो place value के अगर हम बात करें तो यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है 22, 9, 18, 20, 21 और 5 इन सबको अगर हम add करें तो यह हो जाए कि अपका 20, 20, 40, 20, 60, 20, 80 और 10, 95, 95 यानि कि 95 बनता हुआ दिखाई दे रहा है 95 के multiple यहाँ अगर हम बात करें यहाँ पर number अगर होता 101 तो हम कहा सकते था कि 95 में हमने क्या कर दिया number of letters को add कर दिया तो 101 बनता हुआ दिखाई दे रहा है लेकिन यहाँ पर 95 के multiple करने भी आपको 201 या 95 के आजपास यहाँ पर 201 बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है तो दूसरा तरीका हमारे पास क्या था कि दूसरा तरीका यह था कि हम क्या करें इनके opposite letters की यहाँ पर हम बात करेंगे तो अगर एक बार हमने यहाँ पर letters की place value निकाल लिए तो opposite letters के लिए हमें पूरा add करने के ज़रत नहीं simply क्या करेंगे number of letters को multiply करेंगे 27 से तो 6 दूनी 12 और यहाँ पर 7 चंग 42 यानिकी 162 में से हमें 95 को क्या कर देना है minus कर देना है तो यहाँ पर value मिल जाएगे हमें कितनी 100 minus करोगे तो यहाँ पर मिलता हमें 62 5 एड़ कर दो मिल जाएगा हमें कितना 67 67 के अगर हम बात करें तो 67 के multiple में आपको 201 बनता हुआ दिखाई दे रहा है तो कितने times में दिखाई दे रहा है तो 6 तरीक 18, 27 यानिक अगर हम बात करें 3 times की तो 3 times में आपको 201 बनता हुआ दिखाई दे रहा है तो three times हम क्यों multiply करें तो यहाँ पर आप देख सकते कि number of vowels के अगर हम बात कर तो number of vowels भी तीन है और number of consonants भी कितने है तीन है तो यहाँ पर हो सकता है कि हमने क्या किया opposite letters की place value का sum किया उसके बाद हम लोगों ने number of vowels या number of letters के अधार पे उस number को multiply कर दिया तो इसको हम verify करने के लिए अगले दिये गए word के साथ में जाएंगे यहाँ अगर हम बात कर इसके opposite letters की तो यह हो जाएगा 7 t का opposite r का opposite i यानिकि 9 a का opposite z 26 e का opposite t 20 e का opposite v यानिकि 22 d का opposite w यानिकि 23 y का opposite b यानिकि 2 इन जब को अगर हम add करें तो यहाँ पे हो जाएगा 9 7 16 16 26 22 22 24 3 27 और 2 29 का 9 कैरी जाएगा 2 224 26 28 209 और यहाँ पे अगर हम बात कर 109 का double करने पे हमें 218 बनता हुआ दिखाई दे रहा है तो अगर हम यहाँ पे देखे तो यहाँ पे नमबर ऑफ यहाँ पे वावल्स के वावल कितने हैं दो है यानि कि हम कहे सकते हैं कि opposite letters की place value का sum किया हमने उसके बाद जितने number of यहाँ पे वावल्स है उसके साथ हम लोगों को ने क्या कर दिया multiply कर दिया तो यहाँ पे हमे code मिल जाएगा तो इस प्रकार से कर हम बात करें given word जिसके लिए हमें code find करना है तो P का पोजिट होता है कि place value हो जाएगा यहाँ पे 11, R का पोजिट I, place value 9, O का पोजिट L, place value 12 F का पोजिट U, place value 21, A का पोजिट Z, place value 26 N का पोजिट M, place value 13 और E का पोजिट V, place value 22 3, 1, 4, 2, 6, 2, 8, 1, 9, 2, 11, 1, 1, 4 अब यहाँ पे आप देखेंगे कि कितने number of vowels आपको देखने को मिल रहे हैं तो आप देख सकते O, A, और E यानि कि 3 vowels आए हैं यानि कि 1, 1, 4 को हम क्या करेंगे 3 से multiply करेंगे तो value यहाँ पे हमें बनती हूँ दिखाएगे कि 3, 42 यानि कि अगर हम बात करें coding decoding में इस प्रकार के typical question भी आपको देखने को मिल सकते हैं तो अगर आप इस तरीके के logics के साथ इम फैमिलियर नहीं है तो obvious सी बात है आप exam में question नहीं बना पाएंगे पहली बात दूसरी important बात है कि अगर आप logics के साथ में familiar है फिर भी आपको check करने में ही इतना time लग जाएगा कि आप race से बाहर हो जाओगी क्यों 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 कि आपको place value opposite letters साथ इसाथ किस प्रकार से smart तरीके से हमें या पर calculation करनी है या अगर हम बात करें जैसे हमने place value निकाल ली तो फिर बाकी हम opposite letters की place value लिखने में अपना time waste नहीं करेंगे मैंने आपको बताया है तरीका 27 से multiply कर देना number of letters को और उसमें से value जो भी आपको यहाँ पे मिली उसको घटा देना है तो कहीं न कहीं आप अपना समय बचाईए place value आपको याद होनी चीए उतना कम समय में आप questions को आसानी से बना पाएंगे चल यह बात करते है अगले प्रशन की अगले दी मैं प्रशन की बात करूं तो बोला है vessel क्या है empty है जिस प्रकार से vessel अगर हम बात करें पात्र क्या होता है खाली होता है तो seat भी क्या होती आपकी खाली या फिर आप English की अगर हम बात करें तो बोल सकते है vacant होती है यादि कि option number C क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा पूछे गए प्रशन के लिए बात करेंगे अगले question की कि अगले अगर हम question की बात करेंगे तो यहां पर हो रहा है दस से चार यानी का चार यहाँ पर हम बात कर teşekkür तो 26 से 20 या यानि कि माइने का CHE और 15 से 22 यानि कि माइने का तीन यहां पर हम बात करें तो 15 से 99 यानि कि माइनस का CHE और चार से कैसा हक confess तो पीछे जाओगए तो माइनस 4 करने आपको ज्रेड मिले गा निगिसे फूर्थ letter की बात करें पीछे तो minus का 4 होता हुआ दिखाई दे रहा है तो यहीं से आप answer mark कर सकते हैं तो option number B को आगे आपको check करने की जरूत नहीं थी verify कर सकते हैं यहाँ पर अगर हम बात करें 27 एको मैं 27 क्यों बोलना हूँ आप लोग अभी तक समझ चुके होंगे इतना सारे sessions attend करने के बाद चले तो यह हो जाएगा आपका 27 27 से हो जा रहा है कितना 21 है नहीं कि minus का 6 और 16 से हो जा रहा है 12 है नहीं कि minus का 4 तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि फर्स्ट टू पेर अफ लेटर्स में minus 6 और second आपके जो पेर हैं वहाँ पे minus का 4 होता हूँ दिखाए तो यहीं आपका क्या हो जाएगा answer हो जाएगा पूछे गए प्रस्ने के लिए चले आते हैं paper cutting and folding पर paper cutting and folding के अगर हम बात करें तो आपको बताया था कि last fold पे क्या करना है mirror लगाना और केवल और केवल हमें options को क्या करना है eliminate करना है तो option को eliminate आपके साधार पे करेंगे यानि कि यह वाला जो triangle आपको यह उल्टा बनता हुआ दिखाई देगा और यह जो आपका उल्टा वाला triangle था यह आपको कैसा बनता हुआ दिखाई देगा यह आपको उपर में सीधा बनता हुआ दिखाई देगा और इसी परकार के pair से आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर options को eliminate कर सकते हैं यानि कि अगर हम बात करें और option number A तो option number A में यह वाला triangle आपको यहाँ पर सीधा दिखाई दे रही है जो कि क्या होगा गलत होगा इस परकार से आपको बनता हुआ दिखाई नहीं देगा Option Number B के अगर हम बात करें तो यह वाला आपका triangle आपको उल्टा बनता हुआ दिखाई दे रहा तो यह भी क्या हो जाएगा Option Number अगर हम C की बात करें तो दोनों आपको एक जैसे यहाँ पर triangle बनते हो दिखाई दे रहें तो यह भी क्या हो जाएगा eliminate हो जाएगा option number d को आप आँख बन करके answer mark करके आ सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा focus होने की जरुवत नहीं है clear बाकि आप इसको verify करा सकते हैं इस प्रकार से चार भागों में बाट कर चलिए बात करेंगे यहाँ पर हम लोग अगले प्रस्ण की अगले दी मैं प्रस्ण की बात करूँ तो बोला है राज equals to 87 तो फटा फट से मैंने का पहला priority क्या होगा place value place value की बात करें तो 18, 1 और 10 यानि कि 18, 10, 28, 29 और 29 को जब हम 3 times क्या करेंगे multiply करेंगे तो value मिलेगी हमें कितनी 87 यानि कि हम कह सकते हैं sum of place value multiplied by number of letters तो क्या ये बात यहाँ पर भी applicable हो रही है तो इसको फटा फट से verify करते हैं तो यहाँ पर अगर हम जी की बात करें तो 7, I की बात करें तो 90 की बात करें तो 20 और यहाँ पर हो जाएगा तो इसी प्रकार हम लोग logic applicable करेंगे किसके लिए पूछेगा है word के लिए यानि कि वी की अगर हम place value की बात करें तो 22, A का हो जाएगा 1, R का हो जाएगा, 18, U का हो जाएगा, 21, N का हो जाएगा, 14 सब के अगर हम सम की बात करें तो 22 और 18 हो गया, 40, 40 और 20 हो गया, 60, 60 और 15 हो गया, 75 और 76 76 के अगर हम बात करें तो multiply करना हमें 5 से तो 7, 35, 350 और 6, 35 यानि की 380 आपका option number D क्या हो जाएगा, right answer हो जाएगा, पूछे गए प्रसने के लिए, चलिए बढ़ते हैं, अगले question की और, अगले question के अगर हम बात करें तो कोई smart तरीका, मैंने कहा ना basic मैं आपको नहीं पढ़ाओंगा, जो भी maths के question यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, तो smart तरीके से question का हम लोग बनाएंगे, the present age of a father is three times that of his elder son, four year hence, the age of the father will be four times that of his younger son, यानि कि अगर हम younger son की बात करें, तो younger son और father की age का जो ratio है, यानि कि plus four years के बाद, वो कितना देखने को मिलेगा, तो वो हमें one is to four का ratio देखने को मिलेगा, इसके लावा अगर हम बात करें, if the difference between the present ages of the elders and younger child is six years, यानि कि elder और younger का अगर हम difference की बात करें, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा, कितना six years, ठीक है, what is the present age of the father, अब देखो, एकदम smart तरीका आसानी से बता रहें, जब आपके पास option है न, तो question आपके लिए बेहाद आसान हो जाता है, तो हम उस option को prefer करेंगे, जो कि क्या हो, three से divisible हो, पहली बात, यानि कि one is to three का present age पूछा है, तो present वाला जो number होगा, वो क्या होगा, three से divisible ह होगा, दूसरी important बात कि जब हम उसमें plus four करें, यानि कि जब हम उसमें चार add करें, तो वो क्या हो जाए, चार से भी divisible हो जाए, यानि कि चार का भी क्या हो जाए, multiple हो जाए, और फिर उस number को हम यहापे क्या करेंगे, value रख करके verify कर देंगे, तो पहले विकल्प कि अगर हम हम बात करें, 36 की, तो 36 आपका three से भी क्या है, divisible है, plus four करेंगे 40, तो वो आपका क्या हो जाएगा, four से भी divisible हो जाएगा, यानि कि हम इस option के साथ में जा सकते थे, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम option number a की बात करें, तो option number a को हम यहाँ पे क्या करेंगे, value put करके verify करेंगे, अ यहाँ पे value रखते हैं, 36 as a present age of father, तो यहाँ पे जो elder son की age है, वो कितनी हो जाएगी, nine हो जाएगी, और younger son की अगर हम age की बात करेंगे, तो वो कितनी हो जाएगी, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, three, और three में जब हम plus four करेंगे, तो हो जाएगा seven, और उस time जो father की यहाँ जब हो कितनी यहाँ पे देखने को मिलेगी, 36, sorry, यहाँ पे आपका मिलेगा 12, nine नहीं होगा, यह हो जाएगा आपका 12, one is to three का ratio था, अब इसमें से जब हम छे गटाएगे, तो प्रेजेंटेज जो younger son हो कितनी हो जाएगी, छे हो जाएगी, और इसमें जब हम plus four करे तो यह हो जाएगा, 40 और इस प्रकार से यहाँ पे one is to four का ratio आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो और कुछ यहाँ पे आपको करने की आप शक्ता नहीं थी, आप आसानी से option को देखिए, ratio वाले number में plus और minus करके देखिए, कि उस number से भी यह divisible हो रहा है या नहीं हो और वही आपका क्या हो जाएगा, आसानी से आप option as a answer अपना pick कर सकते हैं, clear, ज्यादा कुछ यहाँ पे आपको basic से solve करने की जरूत नहीं, otherwise आपका question क्या हो जाएगा, काफी length दियो जाएगा, चलिए, अगले question के अगर हम बात करें, तो odd one out पर based again, यहाँ पे आपको question देख k, a का opposite z, और c का opposite x, यानि कि अगर हम बात करें, तो opposite सभी में opposite letters का pair आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा, इस basis के हम इसको eliminate नहीं कर सकते, और दूसरे अगर हम यहाँ पे option की बात करें, तो हम यह भी नहीं कह सकते कि, यहाँ पे आपको vowel दिखाई दे रहा, यहाँ पे यहीं होता, बाकी के तीन options में आपको vowel दिखाई देते, तो हम उसे एक option के साथ में जाते, जिसमें आपको vowel देखने को नहीं मिलता, दूसरे अगर हम यहाँ पे logic की बात करें, तो देखते हैं, P से अगर हम बात करें, V की तो यहाँ पे आपको plus 2 देखने को मिल रहा है, G से अगर हम J की बात करें, तो plus 2, S से Q की बात करें, तो minus 2, M से P की बात करें, तो plus 3, और N से की की बात करें, तो minus 3, यानिकि इस बैसिस ले elegante पे option number C को answer mark कर सकते हैं, जैसा कि यापे भी आप देख सकते हैं, या पे plus 2, और यहाँ पैपको 26 से 24, यानिकि minus 2 देखने को मिल रहा तो इस बैसिस पर यहाँ पर आपका option number C जो है वो क्या हो जाएगा correct option हो जाएगा बात करेंगे यहाँ पर अगले प्रस्ट की highlighter, stationary और eraser तो stationary के अंदर आपके highlighter भी आता है और eraser भी आ जाएगा जाने कि अगर हम बात करें option number B की तो option number B क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा पूछे गए प्रस्टन के लिए बात करेंगे अगले question की अगला question आपका open dice पर बेस्ट है आसानी से आप answer mark कर सकते थे पूछा क्या है तीन अंक वाले फलक के विपिरित कौन से फलक होगा alternate surface क्या होते हैं opposite होते हैं तो option number A क्या हो जाएगा यहाँ पर right answer हो जाएगा पूछे गए प्रस्टन के लिए बात करते हैं यहाँ पर अगले question की अगले हम question की बात करें तो dictionary order पर बेस्ट यहाँ पर आपको question देखने को मिल रहा है तो SE सभी में क्या है common है इसके बाद अगर हम बात करें तो एक option को छोड़ दें तो सभी में आपको N देखने को मिल रहा है जबकि हम P वाले की बात करें तो last में आपको 4 देखने को मिलेगा यह निकि option number C क्या हो जाएगा eliminate हो जाएगा इन सभी भी कलपों की अगर हम बात करें तो पहले S वाले आएगे तो S A आएगा पहले 1 आएगा फिर आपको देखने को मिलेगा तो 1 और 2 की अगर हम बात करें तो option number A के साथ हम लोग जाएगे option number A के हो जाएगा right answer हो जाएगा पूछे गए प्रसने के लिए चलिए बात करते हैं अगले question की अगले question की अगर हम बात करें तो mirror image पर based यहाँ पर आपको question देखने को मिल रहा है तो हम क्या करें यहाँ पर water image वाले जितने भी bu semester हम लोग option को eliminate करेंगे sequence के अगर हम बात करें तो sequence भी आपको यहाँ पर लगबग लगबग सेम देखने को मिल रहा है यानि कि A फिर उसके बाद ने P फिर यहाँ पर 6 6 के अगर हम बात करें तो यह जो circle है यह आपका ऊपर की ओर नहीं होगा नीचे की ओर होगा तो इस प्रकार से यहाँ पर आपके 3 option क्या हो गए eliminate हो गए बचा विकल आपका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए परस्न के लिए चलिए बात करते हैं अगले question की अगला question आपका number series पर based है तो फड़ा फड़ा से यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले difference निकाल लेंगे difference के अगर हम बात करें तो 18 और 29 के बीच में हमें यहाँ ग्यारा का difference देखने को मिल रहा है फिर 29 और 42 के बीच में आप हमें 13 का difference 42 और 59 के बिश्यों में 17 का difference 17 के बाद अगर हम बात करें 19 का difference 19 के बाद अगर हम बात करें 23 का difference यानि कि यह जो भी difference में आपको numbers दिखाई देने यह सभी कैसे number है तो यह सभी prime number है तो 23 के बाद जो अगला prime number आएगा वो क्या आएगा तो वो आजाएगा आपका 29 यानि कि answer के अगर हम बात करें तो answer हो जाएगा 130 यानि कि option number B चलिए बात करते हैं फटाफट से अगले प्रस्ण की अगले प्रस्ण की अगर हम बात करें तो अगेन यहाँ पर जो तरीका हम लोग follow करते हैं यानि कि 25 से हो जा रहा है 24 तो 24 से हम कह सकते हो जाएगा 23 और 23 यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है 22 यानि कि 23 की हम बात करें तो सबसे पहले हमें मिल जाएगा W जो कि आपको सभी विकल्पों में देखने को मिल रहा है 20 से 22 22 से 24 और 24 से यहां पर 26 बनता हुआ दिखाई देर तो 24 की बात कर तो हमें देखने को मिलेगा X यानि कि यहां पर 2 option आपकी क्या हो जाएंगे eliminate हो जाएंगे U की बात करें तो 21 से हो जाएंगा 18 माइनस 3 18 से अगर हम माइनस 3 करेंगे तो हो जाएगा 15 और 15 से माइनस 3 करेंगे तो 12 बनता हुआ दिखाई देर नहीं 15 की अगर हम बात करें तो यहां पर हमें देखने को मिलेगा O यानि कि option number C क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा पूछे गए प्रस्ण के लिए यानि कि 21 से 18 18 से गए तो 15 और 15 से गए तो 12 और लास्ट वाले को आप वैरिफाई कर सकते थे यहां पर कैसे 17 से हो जाएगा 21 प्लस 4 21 से 4 करोगे तो हो जाएगा कितना 21 चार 25 यानि कि वाई देखने को मिलेगा तो यहां पर आपको वाई देखने को मिल रहा है बात कर लेते हैं आपर अगले प्रस्ण की 12 5 60 12 84 यानि कि इंटू 5 और इंटू 7 यहां पर अगर हम बात करें 13 65, 13 सते 90 होता है option नमबर यह नहीं बन रहा है 15 55 होता है नहीं बन रहा है option नमबर C की बात करें तो 16 85 और 16 गुणे 7 करोगे तो एक सो 12 यानि कि option number C क्या हो जागा यहां पर right answer हो जागा पूछे गए प्रस्चन के लिए चलिए आते हैं अगले question क्यों अगले question के अगर हम बात करें तो 15 का relation जिस प्रकार 195 से 18 का relation 288 से है उसी प्रकार 16 का relation किसे होगा यह आपको बताना है तो अगर हम बात करें यहां पर 15 का relation 195 से है तो 15 गुले अगर हम बात करें यहां पर 10 करते हैं तो 150 और उसके बाद हम 15 गुले 3 करते हैं तो 195 हमें देखने को मिलेगा यानि कि 15 गुले 13 हम करेंगे 15 multiplied by 13 तो हमें देखने को मिलगा है 25 फिर अगर हम बात करें 2018 की तो 288 18 का multiple है तो 180 हो जाएगा और इसके बाद हम बात करें तो 6 बार में आपका ठीक है यानि कि अगर हम बात करें तो यहां पर आप कह सकते हैं कि 18 गुले हम क्या कर रहे है 16 कर रहे हैं यहां पर आ जाएगा आपका एक बार में 18 बचेगा आपका 108 तो आपको यहां पर देखने को मिलेगा 8 बार में ठीक है सुरी बचेगा 10, 16, 6 बार में ठीक है तो यहां पर आपकर हम बात करें 16 बार में आपका जा रहा है 288 डिवाइड हो रहा है यानि कि हम कह सकते हैं जो नंबर है इसमें से हम माइनस 2 करके मल्टिप्लाई कर दें नंबर को तो हमें यह वैल्यू बनती हुई दिखाई दे रही है इसी परकार नंबर में अगर हमने माइनस 2 कर दिया और मल्टिप्लाई कर दिया तो हमें यह वैल्यू बनती हुई दिखाई दे रही हुई तो इसी परकार हम 16 की बात करें तो 16 मेंगर हम माइनस 2 करते हैं yi vorstellen निकि 14 और इसका मॉइं 16 में करते हैं तो 6 को 24 यहां पर हो जाए कि किसी भी number के last में 5 होता है तो हम कैसे करते हैं पूरा 25 यानि कि 25 और इसमें एक आगे जोल करके हम लोग multiply कर देते हैं यानि कि इस प्रकारत हमें value मिल जाती है तो same and 10 जो rule है ना वो आपका ना किवल 5 वाले पे बलकि कोई भी ऐसा number जिसके last के दो डिजिट का सम कितना हो रहा हो 10 हो और फर्स्ट वाली डिजिट क्या हो same हो तो वहाँ पे भी रूल आपका अप्लिकेबल होता है जैसे माल लेते हैं हमने कहा 24 और 26 तो इन दोनों का सम कितना हो रहा है 10 हो तो यहाँ पे भी आप directly कर सकते थे 6, 4, 24 और यहाँ पे 2, 3, 6 यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा ठीक है तो इस प्रकार से various tricks आप लोगों ने अगर हम बात करें mathematics में जब simplification आप लोग पढ़ रहे तो वहाँ पे भी आप लोगों सीखी होगी तो जरुवत है तो केवल और केवल आपको उसको apply करने की चलिए बात करते हैं अगल यहां से 135 डिगरी जाएंगे तो यह हमें देखने को मिल रहा है जो कि आपको दो विकलपों में देखने को मिल रहा है तो हम बात करेंगे दूसरे वाली आकरती की अगर हम बात करें तो यहां पे 135 डिगरी का rotation आपको clockwise डिरेक्शन में देखने को मिल रहा है तो यहां से भी 135 85 degree clockwise जाएंगे तो हमें जो direction देखने को मिलेगा वो मिलेगा हमें south west यानि कि south west में ये हो जाएगा और north west में आपका ये हो जाएगा तो इस प्रकार से यहाँ पे आपका option number a क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा पूछे गए प्रस्न के लिए चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रस्न की जो कि आपका embedded figure पर based question है और यहाँ पे rotation not allowed वाली बात भी आपको ध्यान में रखनी है तो इस प्रकार से जो भी आकरती यहाँ पे आपको बनती हुई दिखाई देख इसकी अगर हम बात करें तो इस प्रकार की की बात के तो option number C में भी यहाँ पे आपको अकरती बनती हुई दिखाई दे रही और यहाँ से आप इसको आगे move on कर सकते थे यानि कि option number C क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा पूछे गए प्रस्न के लिए बात करते हैं अगले प्रस्न की अगला प्रस्न आपका syllogism पर based question है तो फटा फट से हम यहाँ पे क्या करेंगे structure बनाएंगे all locks are wall सारे के सारे locks क्या है wall है all walls are door सारे के सारे wall क्या है door है some doors are keys कुछ door क्या है यहाँ पे key conclusion कि अगर हम यहाँ पे बात करें तो some locks are keys कुछ lock क्या है नहीं सकते c के अगर हम बात करें तो all locks are doors सारे के सारे locks क्या है door है तो यह बात बिलकुल यहाँ पे सही है next one के अगर हम बात करें some keys are door कुछ key क्या है door है तो यह बात यहाँ आपको सही होती दिखाई दे रही है यानि कि अगर हम बात करें उत्तर की तो यहाँ पर हो जागा only conclusion 3 and 4 3 and 4 की बात करें both conclusion 3 and 4 follow यानि कि option number C कि हो जागा है यहाँ पर right answer हो जागा पूछे गए प्रशन के लिए तो यह था आपका practice session number 6 और comment करके बिल्कुल बताना ना भोलें कि आपके पूछे गए प्रशनों में से कितने प्रशनों के उत्तर सही हुए तो मिलते हैं कुछ और amazing information के साथ आज के लिए इतना ही thank you